ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं कुम्भ राशी वालू अब भगवान शनीदेव ने दे दिये हैं संकेत अब आपको 16 जुलाई से 22 जुलाई याने किन 7 दिनों में पांच सुब समाचार और बड़ा सरप्राइज मिलने वाला हैं जांदोस्तो भगवान शनीदेव के अशिरवास से आपके लिए 16 जुलाई से 22 जुलाई याने किन 7 दिनों का समय बहुत की अच्छा समय रहने वाला है जां दोस्तो इन साथ दिनों में भगवान शनीदेव आपके ओपर सब से अधिक मेहरबान रहने वाले हैं जिससे आपका जीवन बदल जाएगा जिया दोस्तों में बड़ी खुश कबरीयां कौन-कौन इसलिए आप लोग हमारे साथ इस वीडियो में अंततक अवश्य बने रहें और अंततक इस वीडियो को आप पूरा देखें बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें कोकि यह वीडियो आपके लिए बहुती महत पापोन रहने वाली है दोस्तो वीडियो का अगे रहेगा आपके लिए भगवान शनिदेव के अशिरवास से 16 जुलाई से 22 जुलाई यानि के निशात दिनों का यह महत पापोन समय दोस्तो यह समय कामकाज को लेकर कुछ शकारतमक यात्रा का प्लान बनेगा जो आर्थिक रूप से आपके लिए बहुती लाबदाइक साबित होगी शंतान संबंदी किसी विशेश कार्य के संपन होने से आपको रहत महसूस होगी तथा कार्य को उर्जा के साथ पूरा करने का आपका जजबा भी बना रहेगा दोस्तो इस समय परिवारिक वातावरन अनुशाशित तथा शकारतमक रहेगा किसी सदस्य के विवासंबंदी अच्छा प्रस्ताब भी आ सकता है दोस्तो आप अपने कार्य को योजना बद वे उचित तरीके से क्रम बद करके निपटाते चलें अवस्य ही आपको सफलत अप्राप्थ होगी दोस्तो साथ साथ कुछ समय से चली आ रही समस्या रिष्टेदारों वे परिवार के लोगों के सहयोग से हल होगी जिसकी वज़े से आप अपने आपको बहुत ही अधिक तनाव मुक्त महसूस करेंगे दोस्तो साथ साथ विदेश में जाकर अध्यन करने के लिए प्रियासरत विध्यारतियों को अलप प्रियास से ही सफलता मिल जाएगी दोस्तो साथी साथ आप महसूस करेंगे कि किसी भी विपरीत परिस्तिती में आपका पूरा परिवार कंधे से कंधा मिलाकर आपके साथ खड़ा है इसलिए अपने परिवार को प्रात्मिक्ता पर रखना आपके लिए आवशक है घर के बड़े बुजुर्ग तथा वरिष्ट व्यक्तियों के साथ भी कुछ समय व्यतित करना घर के माहुल को और अधिक खुसनमा बनाएगा इसलिए घर के बड़े बुजुर्गों के साथ और वरिष्ट व्यक्तियों के साथ कुछ समय आप अपना अवश्य ही व्यतित करें दोस्तो परिवार के सदस्यों को आप से कु निविस करने के लिए भी उत्तम है आर्थिक इस्तिती को मजबूत करने में अपना पूरा ध्यान के इंदिरित रखें। यह समय फिजूल खर्ची पर नियंतर करना आपके लिए आवश्चक है। कुछ रिष्टेदारों के आने से विवस्ता थोड़ी बिगड़ सकती है। साथ ही घर्च की भी अधिकता रहेगी। दोस्तों साथी साथ यह समय भूमी वहन आदी के लिए करजा लेने के लिए योजनाई बनेगी। परन्तु आप चिंता ना करें यह धीरे धीरे आसानी से चुकता भी हो जाएगा। किसी नजदी की मित्र के साथ गलत फैमियां उत्पन हो सकती है। बहतर होगा कि संबंद खराव होने जैसे इस्तितियां ही आप उत्पन होने ना दें। वैवेसाइक, पुथल-पुथल तता आर्थिक मंदी की वज़े से परिवार के सदस्यों के खर्चों में भी कटोती आपको करनी पड़ सकती है। जिससे बच्चे कुछ उदास हो सकते हैं। इसलिए इस समय किसी पर भी अती विश्वास आपकी हानी का कारण बन सकता है। सावदान रहें, साथी साथ रुपे पैसे के मामलों में मी किसी पर आप भरोसा ना करें। दोस्तों साथी साथ यह समय रिष्टेदारों के साथ धन संबंदी लेन देन करने से आपसी संबंदों में भी खटास उत्पन हो सकती हैं। कि रोध और आवेग में चलते कैई बार बनता बनता काम अंतिम चरण में अटक जाएगा। इसलिए धहरें और सैयम से आपको काम लेने की आवश्चकता है। दोस्तों साथी साथ आप अपने परिवार की जरुतों को नजर अंदाज ना करें। आपका अपना कोई नजदी की मित्र ही जलन की भावना से कोई योजना या फिर साजिस रच सकता है। दोस्तों साथे साथ यह समय धन के निवेस संबंदी निर्णे में काफी सोच विचार और पूरी जांच पड़तार कर लेने की आपको आवश्चकता है। अन्यता आपको भारी हानी हो सकती हैं शावधान रहें। दोस्तों बात करें आपके लव लाइफ की तो यह समय पती पतिनी के बीच चली आ रही गलत फैमियां और मत बेद समाप्थ होंगे तता परिवारिक माहुल उन्हें सुकद हो जाएगा। परिवारिक वातावरन सुकद बना रहेगा। घर के सवी सदस्यों का आपसी तालमेल घर में शकार अत्मक उरजा को व्याप्त रखेगा। रहेगा किसी पुराने मित्र से अचानक मुलाकात आपको खुसी और नई उरजा प्रदान करेगी। दोस्तो यह समय घर में शुक शांती का वाता वनड़ रहेगा। प्रेम संबंदों को परिवारिक शुकरती मिलने से मन में उमंग व्यखुसी रहेगी। दोस्तो बात अगर आपके वेवेशाय और केरियर की करें तो यह समय आपकी उदारता तथा म्रदू भासी स्ववभाब से वेपारिक संबंद और अधिक अच्छे बनेंगे। अपने प्रोडेक्ट की क्वाल्टी को लेकर और अधिक बहतर करना आपके लिए अतियावशक है। जन संपर्क का दाइरा और अधिक विस्तिर्ट करने में अपना ध्यान आप केंद्रित रखें। नौकरी में ते लक्षों को सरलता वे सुगंता के साथ आप हासिल कर पाएंगे। दोस्तो साती सात यह समय आप वेवसाई के विस्तार संबंदी योजनाओं पर पुन विचार अवश्य करें। कोई भी छोटे बड़े निर्णे लेते समय किसी का मार्ग दर्शन वे सला आप अवश्य लें। ओर्डर पूरा करने के चक्कर में क्वाल्टी के साथ समझोता आप ना करें। नौकरी में अधिकारियों वे सरकर्मियों के साथ संबंध आपके अच्छे बनेंगे। दोस्तो नौकरी और वेपार में परिस्तितियां सामन नहीं रहेंगी। कोई नया प्रोजेक्ट आरंब भी हो सकता है। परन्तु बाहरी व्यक्ति पर भरोसा आप ना करें। किसी भी प्रकार के समस्या को घर के बड़े बुजर्गों वे वरिष्ट की सला द्वारा सुल्जाने की आप कोशिस करें। दोस्तो नौकरी वेपार वेकारोबार में कुछ थोस वे महत्पपूर्ण निन्ने लेने संबंधित योजनाए भी बनेंगी। और इनका पेरणाम भी आपको अच्छा प्राप्त होगा। प्रॉपर्टी से संबंधित वेवसाय में जल्दी ही आपकी कोई बड़ी डील लग सकती है। दोस्तो साथ साथ यह समय नौकरी में लक्षे वे टारगेट को पूरा करने का दवा भी बना रहेगा। जिसका आपको बहुती डट कर सामना करना है। दोस्तो बात अगर आपके स्वास्त की करें तो यह समय यत्रा के दोरान अपने खानपान वे दवाईयों का विशेस आप द्यान रखें। वर्तमान वातावरण की वज़े से अपना बचाव रखना आपके लिए अति आवश्चक है। दोस्तो स्वास्त कुछ कमजोर रहेगा। जोडों में दर्द जैसा कष्ट रह सकता है। बादी वाले तथा गरिष्ट बहुजन का आप सेवन ना करें। इस से बचें संतुलित आहार के साथ साथ वयाम और योगा जैसी चीजों पर भी आप अधिक ध्यान दें। ना कार अत्मक प्रवर्ती के लोगों से आप दूर रहें। वहन चलाते समय किसी भी प्रकार की लापर भाई गहा तक हो सकती है। साफधन रहें।